Bilingual study YouTube channel में आपका मोस्ट वेलकम है। जी हाँ साथियों, शिक्षक भर्ती परीक्षा 2023 बीपीएससी के द्वारा जो लिया जाना है उसके सेकंड पेपर का यानी पेपर टू का समान अध्ययन जिसको कह सकते हैं, एससीईआरटी और एनसीईआरटी से रिलेटेड जो बीपीएससी लेवल का प्रश्न है उसका मॉडल सेट तीन लेकर के मैं एक बार फिर उपस्थित हूँ। अगर आपने सेट वन सेट टू नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जा करके देख लें। अगर आप चैनल के पेज पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर जो स्क्रीन में दिख रहा है उसमें पूछा जा रहा है कि पंजाब के राजा रंजीत सिंह की राजधानी कहाँ थी। तो पंजाब के राजा जो रंजीत सिंह थे उसकी राजधानी जो थी वो लाहौर थी। ऑप्शन सी जो है यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। तो रंजीत सिंह का जन्म सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में हुआ था। उसके बाद आप ये याद रखिएगा कि रंजीत सिंह जो है सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में नाबालिग राजा के रूप में गद्दी में बैठे थे और अमृतसर के स्वर्ण मंदिर का जो स्वर्ण गुंबद है उन्हीं के द्वारा बनाया गया था। ठीक है, और उसने महाराजा की सत्रह सौ निन्यानवे में लाहौर के महाराजा की उपाधि भी धारण की थी। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है। अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि संसार में सबसे अधिक ढाक डाकघर किस देश में है। डाकघर किस देश में यानी पोस्ट ऑफिस जो है किस देश में है। तो ऑफकोर्स सी बात है भारत में जो है सबसे अधिक डाकघर है। वर्तमान समय में भारत में एक लाख पचपन हज़ार छः सौ डाकघर है। और भारत में जो है डाकघर की जो है शुरुआत अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में हुई थी। ये बात भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने हेतु सुरक्षित तापमान है। रेफ्रिजरेटर जिसको आप लोग साधारण भाषा में फ्रीज कहते हैं, ठीक है, फ्रीज जो है ये ब्रिटिश शब्द है जबकि रेफ्रिजरेटर अमेरिकन शब्द है। तो रेफ्रिजरेटर ही यूज होता है। तो सुरक्षित तापमान जो माना जाता है वो चार डिग्री सेल्सियस को माना जाता है। किसको माना जाता है? चार डिग्री सेल्सियस को। आप ये याद रखिएगा कि रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज का आविष्कार जो है हैरिसन एंड टीनिंग ने किया था अठारह सौ पचास ईस्वी में, अठारह सौ पचास में किया था रेफ्रिजरेटर का आविष्कार। रक्तदाब नापने के लिए जो यंत्र प्रयोग में आता है उस यंत्र का नाम क्या है? यानी रक्तदाब नापने के लिए जो यंत्र इस्तेमाल किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? स्फिग्मोमैनोमीटर, यानी ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही है। बाकी लोग ऑप्शन के बारे में जान लेते हैं कि बैरोमीटर क्या होता है। तो बैरोमीटर वायु दाब मापने के काम आता है, ठीक है, जबकि एक्टोमीटर जो है सूर्य की किरणों की तीव्रता का निर्धारण करने वाला उपकरण है। और टैकोमीटर जो है इसमें से क्या होता है कि वायुयान तथा मोटर नाव की गति मापने वाला उपकरण है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट एंड शेयर करना ना भूलेंगे। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मानव शरीर में किस तत्व की कमी से घेंघा रोग होता है? तो ऑफकोर्स आप लोग को पता ही होगा, आयोडीन की कमी से मानव में घेंघा रोग होता है। आयोडीन की कमी से, याद रखिएगा ऑप्शन ए जो है आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है। और ये जो है थायरॉक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए आवश्यक है आयोडीन। इस वजह से थायराइड ग्रंथि से अगर थायरॉक्सिन का स्रावित नहीं होता तो घेंघा रोग होता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि ह्वेनसांग एक दूत के रूप में किसके दरबार में आया था? ह्वेनसांग एक चीनी यात्री था जो हर्ष के दरबार में आया था। ह्वेनसांग जो है वो किसके दरबार में आया था? हर्ष के। हौ से ह्वेनसांग, हौ से हर्ष, याद रखिएगा, हर्ष के दरबार में आया था। ह्वेनसांग का मकसद था नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने और वहां से बौद्ध ग्रंथ को प्राप्त करना। ठीक है, ह्वेनसांग के जो है जब भ्रमण किया उनके यात्रा वृत्तांत को कहा जाता है सी यू की नाम से जाना जाता है। और ह्वेनसांग को यात्रियों का राजकुमार क्या कहा जाता है? इनको यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। इतना ही नहीं, नीति का पंडित भी कहा जाता है, वर्तमान शाक्य मुनि भी कहा जाता है हर्षवान। ठीक है, ह्वेनसांग को क्या कहा जाता है आप लोग जानिएगा। सी यू की इनकी किताब है, यात्रियों का राजकुमार, नीतियों का पंडित, वर्तमान शाक्य मुनि भी इनको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है जब ध्वनि तरंग चलती है तो ये अपने साथ ले जाती है। तो ध्वनि तरंग चलती है तो ये अपने साथ क्या ले जाती है? तो ये अपने साथ ऊर्जा ले जाती है। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। तो ध्वनि तरंग जो है अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंग है और जिन यांत्रिक तरंगों की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से बीस हजार, बीस से बीस थाउजेंड तक, यानी टी तक या के लिख सकते हैं, थाउजेंड तक जो है जिसकी आवृत्ति होती है उनकी अनुभूति हमें अपने कानों के द्वारा होती है, यानी हम उन्हीं को ही सुन सकते हैं और उसी को ध्वनि के नाम से पुकारा जाता है। अगला कह रहा है कि विद्युत धारा को मापने के लिए काम आने वाला उपकरण का नाम क्या है, यानी यंत्र का नाम क्या है। तो विद्युत धारा किसमें मापा जाता है? तो आठ का सही आंसर हो जाएगा आपका सी ए मीटर में मापा जाता है। ठीक है, तो चलिए इससे कुछ इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ फैक्ट को जान लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपका बैरोमीटर, अल्टीमीटर और एनीमीटर दिया हुआ है, तो ये सबको हम लोग पहले देख चुके हैं पिछले क्वेश्चन में कि बैरोमीटर जो है वायुदाब और अल्टीमीटर जो है ये उड़ते हुए विमान की ऊंचाई, अनीमोमीटर जो है ये हवा की शक्ति तथा गति की मापता है। अगला देखते हैं, फिर पृथ्वी के केंद्र पर जी का मान हो जाता है। तो पृथ्वी के केंद्र पर जो है जी का मान क्या हो जाता है? शून्य हो जाता है, यानी ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। उसके साथ साथ पृथ्वी के सतह से ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान घटता है। ठीक है, और जी का मान महत्तम पृथ्वी के ध्रुव पर होता है, यानी उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, और जी जी का मान जो है न्यूनतम विषुवत रेखा पर होता है। अगला देखते हैं, डी डो जोन्स किस देश का मुख्य शेयर सूचकांक है? तो डो जोन्स जो है ये सूचकांक किस देश का है? तो यूएसए का है। ठीक है, पांच जो है महत्वपूर्ण जो है सबसे बड़ा बाजार पूंजीकरण आधार या स्टॉक एक्सचेंज जो है उसमें है न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, उसके बाद Nasdaq, Tokyo stock exchange, London stock exchange तथा बम्बई स्टॉक एक्सचेंज जो भारत का है। तो ये याद रखिएगा। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ वेदों व श्रुतियों के अंग नहीं है? तो ठीक है, यहाँ पर पूछ रहा है कि नहीं है पूछ रहा है, तो सही आंसर हो जाएगा पुराण। पुराण यहाँ मूर्धन्य नौ से होगा, आप लोग थोड़ा सा सही कर लीजिएगा इसको।
तो पुराणों की संख्या अठारह है, पुराणों की संख्या अठारह है, ये आप लोग सही है। सबसे पुराना पुराण जो है वो मत्स्य पुराण है, सबसे पुराना पुराण मत्स्य पुराण है। सहायक संधि को निम्नलिखित में किस शासक या राजा ने, राज्य ने स्वीकार नहीं किया? सहायक संधि को सबसे पहले लागू किसने किया था, इस बात को जान लें। सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि की शुरुआत की थी और सबसे पहले सहायक संधि को सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में हैदराबाद के निजाम ने माना था। यहाँ कह रहा है कि नहीं मानने वाला, तो बारह का सही आंसर हो जाएगा होलकर ने नहीं माना था, ऑप्शन सी। होलकर कौन थे? तो होल, होलकर जो है इंदौर के शासक थे। कहाँ के शासक थे? ये इंदौर के शासक थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है। अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि कनारी धारा निम्नलिखित में से किस तट के नज़दीक से बहती है? तो कनारी धारा जो है किस तट के नज़दीक से बहती है? तो उत्तरी अफ्रीका के पश्चिम तट से। ठीक है, तो क्या हो गया सही आंसर? उत्तरी अमेरिका के पश्चिम तट से ये बहती है, उत्तरी अफ्रीका सॉरी। तो ऑप्शन सी जो है यहाँ बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। भारत में निम्नलिखित में किस आधार पर कर्मचारियों के महंगाई भत्ते निर्धारित किए जाते हैं? तो चौदह का सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? तो चौदह का सही आंसर हो जाएगा ए, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर। ऑप्शन जो ए यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में देखते हैं क्या कह रहा है कि राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान जो है ये हैदराबाद में स्थित है, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही। इसके अलावा भी आप लोग कुछ फैक्ट्स जान लीजिए। रमन अनुसंधान संस्थान जो है वो बेंगलोर में स्थित है। उसके साथ साथ जो है बेंगलोर में और एक चीज़ है भारतीय अखिल संस्थान। उसके साथ केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ में, लखनऊ में एक और है केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान, औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान ये भी लखनऊ में ही है। तो ये सब याद रखिएगा। कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला यहाँ पर जो है, है वो सिल्वर आयोडाइड है। बाकी जो चीज़ जो है यहाँ पर सिल्वर ब्रोमाइड, अमोनियम नाइट्रेट, ये सब जो चीज़ है इसके बारे में जान लेते हैं। तो सिल्वर जो क्लोराइड होता है ये इसका प्रयोग किया जाता है, है ना, को हॉर्न सिल्वर कहा जाता है, जिसका प्रयोग फोटोक्रोमिक कांच बनाने में किया जाता है। सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग निशान लगाने वाली स्याही जो वोट के समय इस्तेमाल होता है उसमें किया जाता है। और सिल्वर ब्रोमाइड जो है इसका प्रयोग फोटोग्राफी में होता है। तो ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल सही हो गया। अगला क्वेश्चन है सत्रह नंबर क्वेश्चन में करका है बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए वैज्ञानिकों को प्रदान किया जाता है? तो बोरलॉग कौन थे? नॉर्मन बोरलॉग को हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, जबकि हरित क्रांति का भारत में जनक एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। तो सत्रह का सही आंसर क्या हो जाएगा? डी, कृषि के क्षेत्र में दिया जाने वाला। कृषि के क्षेत्र में जो वैज्ञानिकों ने जो अनुसंधान करते हैं यानी जो खोज करते हैं उनको ही दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लालगुड़ी जयरामन, जयरामन का संबंध निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से है?
तो अठारह का सही आंसर आपका हो जाएगा बी, वायलिन से इसका संबंध है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या, महात्मा गांधी पर फिल्म का निर्माण निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कह रहा है कि किसने किया था? तो महात्मा गांधी पर फिल्म का निर्माण जो है रिचर्ड एटनबरो ने किया था और इसके इसमें इस फिल्म को जो है 1922 ईस्वी में पुरस्कार भी दिया गया था, ऑस्कर पुरस्कार मिला था। इसके जो ये थे, क्या बोलते हैं उसके डिजाइनर जो थे, कॉस्ट्यूम डिजाइनर को उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में गांधी फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार मिला था, भानु अदैया को, नाम याद रखिएगा भानु अदैया। वर्ष का पहला ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट कौन सा है? तो चार ग्रैंड स्लैम होता है, ये चारों के नाम यहाँ French, US, Italian, Australian. Italian नहीं होता, विम्बलडन होता है जो इंग्लैंड में होता है, तो ऑस्ट्रेलियन से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है ये सबसे पहले होता है जो जनवरी में होता है मेलबर्न में, जबकि सबसे अंतिम होता है फ्रेंच ओपन जो जून में होता है, क्ले कोर्ट पर होता है, जबकि मेलबर्न में ये हार्ड कोर्ट में होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन। तो ऑप्शन यहाँ पर डी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या आ रहा है, स्तूप किसके प्रतीक माने जाते हैं? स्तूप जो है किसके प्रतीक माने जाते हैं? तो सही आंसर क्या आ जाएगा, स्तूप जो है ये आपका महापरिनिर्वाण के, यानी बौद्ध धर्म में बुद्ध, महात्मा बुद्ध के निर्वाण प्राप्ति को ही महापरिनिर्वाण कहा जाता है। महाभिनिष्क्रमण किसे कहा जाता है आप लोग को पता होगा, धर्मचक्र प्रवर्तन और समाधि। तो गिरी त्याग उनतीस वर्ष की अवस्था में जो किया उनको महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है, जिसका प्रतीक चिन्ह घोड़ा है, ठीक है। अब महापरिनिर्वाण यानी जब महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई उसे महापरिनिर्वाण कहा जाता है, उसी का प्रतीक स्तूप है। तो ऑप्शन यहाँ पर जो है आपका सी बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किस वंश के शासकों ने करवाया? तो किस वंश के शासकों ने करवाया था एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का? तो राष्ट्रकूट वंश के कृष्ण प्रथम ने करवाया था। तो यहाँ पर आंसर जो है आपका सी बिल्कुल सही है, याद रखिएगा कृष्ण प्रथम ने करवाया था। सौरमंडल का कौन सा ग्रह द्रव्यमान, आकार और घनत्व में पृथ्वी के लगभग समान है? तो पृथ्वी की बहन या जो है आपको इसको सबसे चमकीला ग्रह, सांच का तारा, भोर का तारा, सांच का तारा किसे कहा जाता है? मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार, तो शुक्र को कहा जाता है। तो सही इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, शुक्र। जबकि शनि वलय वाला ग्रह है, मंगल जो है ये लाल ग्रह है, प्लूटो जो है ये बौना ग्रह है, ये भी याद रखिएगा आप लोग। अगला देखते हैं अंगूर में पाया जाता है, तो अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो अंगूर में पाया जाता है टार्टरिक अम्ल, जबकि दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। उसके बाद नींबू संतरा में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। ये भी चीज़ आप लोग याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। बिना प्रतिनिधित्व के कराधान नहीं या बिना प्रति है ना प्रतिनिधित्व के कर नहीं, ये बहुचर्चित नारा संबंधित है। तो ये किससे है? अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम से या अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध से है। अगला देखते हैं कब हुआ था, आप लोग कमेंट करके बताएँ। भारत की सबसे पुरानी फुटबॉल प्रतियोगिता कौन सी है? तो फुटबॉल का आविष्कार इंग्लैंड में हुआ था और इंग्लैंड के द्वारा ही भारत में फुटबॉल खेल लाया गया था, जबकि हॉकी जो है भारत की पैदावार है। तो ये पूछ रहा है कि सबसे पहली प्रतियोगिता कौन सी है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका एक डुरंड कप जो है ये जो फुटबॉल से रिलेटेड है, यानी फुटबॉल के लिए कप होता है और ये सबसे भारत में पुरानी है। अगला देखते हैं, अगले में क्या कह रहा है कि मुद्रा संकुचन की अवस्था मुद्रा की क्रय शक्ति बढ़ जाती है, घट जाती है, स्थिर रहती है, क्या हो जाएगा कि बढ़ जाती है, आंसर ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बेरी बेरी किस विटामिन की कमी से होता है? तो बेरी बेरी रोग जो है विटामिन बी वन की कमी से होता है, जबकि सी की कमी से स्कर्वी होता है, डी की कमी से रिकेटस होता है, ए की कमी से रतौंधी होता है। न्यूटन किसकी इकाई है? तो न्यूटन किसकी इकाई है? तो न्यूटन जो है ये बल की इकाई है। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। दलविहीन लोकतंत्र के विचार का प्रतिपादन किसने किया था? तो दलविहीन लोकतंत्र के का विचार का प्रतिपादन जयप्रकाश नारायण ने किया था, जिसने संपूर्ण क्रांति का नारा दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, इकतीस नंबर में किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा पातशाह कहा था? तो सच्चा पातशाह जो है किस गुरु ने कहा था? तो गुरु गोविंद सिंह, जिनका जन्म बिहार में हुआ था सोलह सौ छियासठ ईस्वी में। और गुरु गोविंद सिंह ने ही जो चार ककारा रखने के लिए कहा था किसको? सिखों को, जिसमें से पहला था कि ककारा के नाम पाँच था कि केस, कंघा, कृपान और कड़ा रखने की अनुमति दी थी। और ये अंतिम गुरु थे और दसवें गुरु थे। इन्होंने इन्हें इन्होंने अपने को सच्चा पातशाह कहा था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न के शासनकाल में फाहियान भारत आया था। तो फाहियान जो है ये गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था। ये प्रथम चीनी यात्री था फाहियान, ठीक है, याद रखिएगा फाहियान सबसे पहले चीनी यात्री था जो भारत आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के, जिसको चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहा जाता है। ये गुप्त वंश के शासक थे। भारत में भारतीय रेलवे नेटवर्क का विश्वमा स्थान है। तो भारतीय रेलवे नेटवर्क का विश्वमा स्थान अभी वर्तमान समय में जो है यहाँ पूछा जा रहा है, तो ये सही आंसर हो जाएगा आपका तृतीय होना चाहिए। ऑप्शन बी जो है आप लोग कमेंट करके बताइए। सबसे अधिक जो है अमेरिका में रेलवे नेटवर्क है। भारत में रेलवे की शुरुआत अठारह सौ तिरपन ईस्वी में मुंबई से ठाणे के बीच में हुई थी और कितनी किलोमीटर की यात्रा थी? चौंतीस किलोमीटर की यात्रा। जबकि भारत का रेलवे का राष्ट्रीयकरण जो है वो 1950 में हुआ है। अठारह सौ तिरपन में पहली रेल चली है, जबकि 1950 में इसका राष्ट्रीयकरण हुआ है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोजन बम निम्न सिद्धांत पर आधारित होता है। तो ये क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा गया था, ठीक है। तो किस कब हुआ? नियंत्रित विखंडन अभिक्रिया, संलयन अभिक्रिया। तो याद रखिएगा ऑप्शन सी जो है नियंत्रित संलयन अभिक्रिया के द्वारा ये काम करता है। तो ऑप्शन जो है सी सही है, जैसा कि सूर्य में होता है। सूर्य के सबसे बाहरी सतह को कहते हैं, तो सूर्य के सबसे बाहरी सतह को कोरोना कहते हैं। क्या कहते हैं? कोरोना। याद रखिएगा, कराना लिखा चला गया है इसमें या फिर टाइपिंग मिस्टेक, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। इसी के कारण जो है सूर्य ग्रहण के बाद भी सूर्य के बाहरी हिस्सा से कुछ प्रकाश दिखाई देता है। निम्नलिखित में किस धातु के कारण इटाई इटाई रोग होता है? तो इटाई इटाई रोग जो होता है वो कैडमियम के कारण होता है। किसके कारण? कैडमियम के कारण होता है इटाई इटाई रोग। तो आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल सही है। उसके अलावा आप लोग और कुछ भी जान लीजिए कि आपको, ठीक है, कैडमियम से हड्डियों की भंगुरता और किडनी फेलियर का बड़ा खतरा रहता है। इसके अलावा जो है आप लोग याद रखिएगा कि ऊतक में लोहे की उपस्थिति से सिडोरोसिस रोग होता है, जबकि तांबे की अधिकता से विल्सन रोग होता है और अल्कोहल के सेवन से सिरोसिस नामक रोग होता है। और एक है पारा से मिनी माता रोग होता है। क्या होता है? पारा से मिनी माता, ये भी याद रखिएगा आप लोग। पारा से मिनी माता, कैडमियम से इटाई इटाई। अगला, वाहनों के ईंधन में ग्लाइकॉल मिलाया जाता है क्योंकि, क्योंकि ग्लाइकोल क्यों मिलाया जाता है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी, पेट्रोल को जमने से रोकने के लिए। तो ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। मोटर कार में शीतलन यंत्र यानी रेडिएटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो रेडिएटर जो है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? चालन और विकिरण दोनों के सिद्धांत पर, यानी ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। उनतालीस नंबर क्वेश्चन में कि हर्ष के सोने के सिक्के के पृष्ठ भाग पर किसका अंकन होता था? तो हर्ष के सोने के सिक्के के पृष्ठ भाग पर शिव और पार्वती का अंकन होता था। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा कि हर्ष को शिलादित्य के नाम से जाना जाता है और उसके साथ साथ जो है मोहम्मद गौरी के सिक्के पर लक्ष्मी का अंकन होता था, जबकि अकबर के सिक्के पर राम, सीता, सूर्य, चंद्रमा और बाज का अंकन होता था, जबकि समुद्रगुप्त के सिक्के पर वीणा वादन का अंकन होता था। अगला देखते हैं, विश्व साक्षरता दिवस मनाया जाता है। तो विश्व साक्षरता दिवस जो मनाया जाता है वो 8 सितंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 8 सितंबर को, यानी ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही है। इसके अलावा 8 अक्टूबर को जो है विश्व वायुसेना दिवस मनाया जाता है, जबकि भारत में जो है साक्षरता दिवस माने भारत में शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 नवंबर को भारत में शिक्षा दिवस मनाया जाता है।
अगला देखते हैं महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे। ये क्वेश्चन बहुत ही बच्चा बच्चा जानता है कि गोपाल कृष्ण गोखले जो तो वो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि बास्केटबॉल की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं। बास्केटबॉल की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो सही आंसर हो जाएगा बी, पाँच खिलाड़ी होते हैं बास्केटबॉल के एक टीम में। क्रिकेट में कितना होता है, फुटबॉल में कितना होता है, हॉकी में कितना होता है, आप लोग कमेंट करके बताएँ। सर्वप्रथम इंग्लैंड को बनियों का देश किसने कहा था? तो सर्वप्रथम इंग्लैंड को बनियों का देश किसने कहा था? तो ये नेपोलियन ने कहा था। नेपोलियन ने किसने कहा था? नेपोलियन। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला दे मपुतो किस देश की राजधानी है? मपुतो जो है किस देश की राजधानी ये पूछा जा रहा है कि मपुतो किस देश की राजधानी है, तो ऑप्शन सही मोजाम्बिक की राजधानी जो है मपुतो है। घाना की राजधानी अकरा है, याद रखिएगा घाना की राजधानी अकरा, अंगोला की राजधानी लुआंडा है और सेशल्स की राजधानी जो है वो विक्टोरिया है। अगला दे ग्रैंड स्लैम किस खेल से संबंधित है? ग्रैंड स्लैम जो है किस खेल से संबंधित है पूछ रहा है, तो टेनिस एवं ब्रिज से, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही है। छियालीस नंबर क्वेश्चन में कह रहा है भारतीय चीनी अनुसंधान संस्थान अवस्थित है। तो भारतीय चीनी अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो ये कानपुर में अवस्थित है। कानपुर कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश में है, तो याद रखिएगा कानपुर में अवस्थित है। संगीत कला केंद्र आगरा में है, जबकि केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र शिमला में है। उसी तरह औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान जो है लखनऊ में, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान भी लखनऊ में है। अगला देखते हैं क्या कह रहा है कि सुंडा गर्त अवस्थित है। सुंडा गर्त जो ये कहाँ अवस्थित है ये पूछ रहा है, तो सही आंसर हो जाएगा बी, हिंद महासागर में। हिंद महासागर में सुंडा गर्त अवस्थित है, इसकी जो है कुल गहराई आठ हज़ार एक सौ बावन मीटर है, जबकि मेरियाना गर्त जो है सबसे गहरी गर्त है और ये प्रशांत महासागर में, जिसकी कुल जो है गहराई ग्यारह सौ तैंतीस मीटर है, ग्यारह सौ तैंतीस मीटर मेरियाना, याद रखिएगा मेरियाना। अगला देखते हैं हिजरी संवत कब आरंभ हुआ? इस्लाम धर्म में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या हजरत मोहम्मद साहब के मक्का से मदीना जाने के क्रम में ही ये हिजरी संवत तब से स्टार्ट माना जाता है, जब मक्का से मदीना उन्होंने हिजरत किया था। तो छः सौ बाईस ईस्वी यहाँ आंसर हो जाएगा अड़तालीस का डी। उनचास में देखते हैं अमेरिका का राष्ट्रपति अधिकतम कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? तो अधिकतम दो बार। और अमेरिका के राष्ट्रपति का कार्यकाल चार वर्ष होता है। क्या होता है? चार वर्ष होता है। ये अब्राहम लिंकन के समय से लागू किया गया।
लॉर्ड मैकाले शिक्षा पद्धति कब लागू किया? लॉर्ड मैकाले को भारत में शिक्षा का पिता कहा जाता है। इनके द्वारा कब लागू किया गया है? तो ये क्वेश्चन आप लोग कमेंट करके बताएं, इससे पता चलेगा आपने पूरा सेट देखा है। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आगे इसी तरह का वीडियो चाहिए तो हमारे साथ जुड़ें और प्लेलिस्ट में बाकी बचा हुआ वीडियो को देख लें। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।